हेलो स्टूडेंट्स दिस इस यूर आउन टीचर गीता अगरवाल इंग्लिश मिस्ट्रेस टीचिंग एड गॉर्मिन्ट सीनियर्स कैंडरी स्मार्ट स्कूल इकलाहा डिस्टिक्ट लुध्याना स्टूडेंट्स आज आपां सेवन्थ क्लास दा सैंपल पेपर देखांगे जो की तो हानू जुलाई महीने देविच आना है स्टूडेंट्स जी में कि तुसी देख सकते हो उपर लिखे हैं मैक्समम मार्क्स 20 सो इहें बी नंबर दा पेपर होवेगा सब्तो पहला तो हानू की आएगा रीड दे फोलिंग पैसेज और अंसर दे फोलिंग क्वेस्ट्स एप पांज नंबर दा आवेगा तो हानू आओ पहला पैसेज पढ़के देख दियां फिर समझ दियां की इस विच की करना है Trees are the lifeguards for us. We cannot think of life on earth without trees. It is because we depend on trees. Trees provide oxygen to us. Our food also comes from trees. Even all the creatures on earth depend on trees for food and shelter. We get a lot of things from trees like wood, honey, paper, jute, cotton, etc. Trees beautify the environment. They preserve moisture. They stop soil erosion. The soil also becomes fertile only because of trees. If we wish to survive on earth, we need to protect the trees. So, बच्चों, जिमें कि तुसी यह paragraph passage पढ़ेया, मेरे नाल-नाल, ता तुसी देखिया कि इस दे वीच आपा Trees दे बारेची सारी गल्बत किती है. आपा की की देखिया कि Trees जेड़े ने सड़े Life Guards ने जे Trees नहीं होनगे ता सी जिन्दे नहीं रहांगे क्योंकि बहुत सारी वनिस्पति है जेड़ी हो Trees दे डिपेंड कर दिया है. ता इस तरह ने बहुत सारी गल्ब आपा देखिया ओक्सीजन दिन्देने, फूड मिल दा है सानुए Trees तो, बहुत सारी जेड़ेचर्ज ने ओफूड ट्रीस ते डिपेंड कर दियाने कि किसली फूड ते शेल्टर दे लई, ता ट्रीस आनु होर भी बहुत कुछ दिन्द मतलब हो हो मिट्टी पूखोर बोल दिया जिनू अनु मिट्टी दे खुरन रोक देने, दा स्वाइल अलसो विकांस फर्टाइल, फर्टाइल क्यों दिया उप जाओ, अनली बिकास अफ ट्रीस है ना, इफ विष्ट तू सर्वाइव क्यों दे बच्छो बचना, अना प्रशन उत्तर देख दिया बच्यो उपर पैसे जान दे ति नीचे प्रशन उत्तर दिते हों देने तूसरी उना दे उतर देने हों देने, र番ड, फर्स्ट क्यों ने, फर्स्ट लाइन देखो, ट्रीस corporaning डेखो ट्रीस आरली लाइफ गार्ड्स ने, की ने सडली ट्रीस ल की दिन देने second line चे देखो की लिख्या हो है trees provide oxygen to us ता एद answer हो गया third question की है what are all the creatures depend on trees for ता एथे देखो second line दे last चुरू होंदा है all the creatures third line ते आगया पा on earth depend on trees for food and shelter ता बच्चो देखो एथे answer बने बनाए थो नू मिल रहे ने सिरफ तुसी ओना lines नू लबना होंदा है की ओ कित्थे answer पे है what things do fourth question what do what things do we get from trees trees तो सानू की मिल देखो एथे third line we get a lot of things from trees like wood honey paper jute cotton etc ता एक question भी answer मिले आपनो fourth question fifth question how does trees beautify the environment trees साथे environment नू की में beautify कर देने वैसे ता बच्चो एही question आपा answer खुद भी बना सकते या बट क्योंकि हजे तुसी चोटे हों ता तुसी सिरफ एथों ही देखके answer बनाना है जी मैंकी fourth lines लिखे trees beautify the environment because कर के आपा trees beautify the environment because they preserve moisture and stop soil erosion इस तरह आपाईनो answer नू बना देने थो देखके राइट ता बच्चो एह सी थोड़ा जेड़ा की पांज नंबर दा आना है पेपर दी शुरुआत देवीच उस्तो बाद की आना है second question answer any two of the following questions ता बच्चो एथोड़े lessons देवीचो question आने ने तिन question आने तिन देवीचो कोई भी दो question तुसी कार सकते हो जेड़ा भी तो नू आनदा होवे ते दो question दो दो नंबर दे होंगे टोटल चार नंबर दे होंगे why did the farmer buy the well? farmer ने क्यों well नुखरिद दिया सिगा? because he wants to water his fields ता एक question दा अंसर हो गया next question why does the poet call passenger and mail as precious loads? क्यों आप पसेंजर से mail नू लोड़ प्रिशिस लोड़ केने हा? because without passengers and mail, trains are roseless next question है विचो why did the brahmin accept Akbar's challenge? because he was very poor brahman ने क्यों challenge Akbar दा accept किता सी? क्यों क्यों बहुत गरीब सी so next विटा third question दे अपा आगे make sentences from the foreign sentence any two ता अपने कोल पंज शर्ब्द ने बच्यो ता आप पंज शर्ब्दां दे इना दे विचो कोई भी दो शर्ब्द आपा ले लने है उनना दोना दे आपा sentence बना दने है ठीक है? ता देखो जमे की justice justice की बन सकता है? I want justice justice क्यों दे इंसाफ? मैंनों इंसाफ चाहिदा है next word है विटा freight I paid freight freight क्यों दे किराया? ता इस तरह दो sentence दो वर्ड्स तो किसे भी दो वर्ड्स तो तुसी sentence बना सकते हो दो नमबर दे आनगे next question fourth question do as directed do as directed जिमे किया जन्दा ओमी करो first है ए पार्ट है fill in the blanks with abstract noun of the word given in the bracket abstract noun बनाने पहला दुसी न उपर instructions नूटिया आनल पढ़ना हुनदा दे विचे do as directed दे विचे की करना है ता blank दे विचे अपा abstract noun परना है जिडा bracket दे विचे word देता हुए है उसनों use करना है ता dash is the best stage of our life childhood ठीक है childhood is the best stage of our life next है filling the blanks with the suitable adverb given in the bracket ये दे विचे की परना है आपा adverb परना है है न ता adverb केड़ा हुनदा है आम तोटे तो उन्हों teachers ने समझाए ही हुगा जिदे विचे ly लगया हुनदा है पहचान कर सकते है वैसे ता ly तो भी ना हुए बहुत सारे adverbs हुनदेने बट still ऐसे ता लगया हुए मिल रहे है ता बड़ा असान है अकबर spoke dash with the brahmin ता ly वला वर्ड केड़ा soft जा sternly yes sternly है ना next fill in the blank with the suitable conjunction given in the bracket ता इचे पर conjunction लगानी है केड़ी conjunction लगा मांगे you will get the award if you deserve it ना तो नूई वाड ता मिलूगा जे तुसी रहे लाइक होंगे ता मिल जाना तो नूई नाम next complete the following sentence by adding a suitable prefix to the word given in the bracket ता हुन आपकी करना है जरा पीछे word लिख्या हुए है bracket दे वीच ओदे अगे prefix लगा के अपने अथी लिख देना है he lost the match so he was unhappy वो match हार गया इसलिए की हो गया उदास हो गया unhappy अन की लगया आपका prefix लगाता next translate any three of the following sentence into English ता पंच sentence इते ने उनना चो कोई भी तिन अपने करने ने तिन sentence जी आपा English दे विचे रहनू बना आदने ता अपनू तिन नंबर मिल जाने है ता देखो मैं स्कूल जान्दा हां I go to school बच्चे खेड रहे हां the students the children are playing मैं काल पाठ याद किता सी I learned the lesson yesterday ओ किते जा रहे है where is she going शान्ती बनाई रखो keep quiet ता इस तरह आए ना चो कोई भी तिन sentence उसी अपने paper दे विच लिख के आ सकते हो sixth question की है write an application to the headmaster of your school for one day leave because you are going to a doctor ततो उनों एक दिन दी छुटी चाही दिया है अपने application लिखो headmaster नो principal नो application लिखनी है चार नंबर दी आएगी जा तुसी application लिखो जा फे नीचे दित है paragraph write a paragraph on a journey by bus ता जा फे तुसी paragraph लिख सकते हो दोना दे भी चो एक करके आना है चार नंबर मिल जानगे तो नू ता बच्चियों जे तो हानू मेरी वीडियो अच्छी लगी होवे ता तुसी इसनू like, comment ते share जरूर करने है कि होर बच्चियां दावी फाइदा हो सके ओके देन बाई बाई से यू अगे